नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त आपका होस्ट आर के और आप देख रहे हैं RK TRADING. तारीख है दोस्तों 31 अक्टूबर 2023 और यहाँ पे 1 नवंबर, देखिए अब नवंबर मंथ आ गया, साल खत्म होने वाला है, है ना, बहुत ही जल्दी दिवाली और उसके बाद खत्म। तो 1 नवंबर 2023 के लिए यानी कि बुधवार एक्सपायरी डे जो bank nifty का है उसके लिए bank nifty का एनालिसिस और nifty का एनालिसिस लेकर आपके सामने मैं हाजिर हूँ। याद रखें कोई भी पर्सनल बाइंग और सेलिंग की सलाह यहाँ पे नहीं है। अगर आप ट्रेड करते हैं तो अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से सलाह मशवरा जरूर करें, क्योंकि आपके लाभ और नुकसान की जिम्मेदारी चैनल की बिल्कुल भी नहीं है। तो चलिए शुरुआत करता हूँ bank nifty और nifty का एनालिसिस और चार्ट पर आते हैं। चलिए चार्ट पर आ गया और देखिए ज्यादा मूवमेंट नहीं हुआ है bank nifty में। अगर आप ध्यान से देखा जाए ऊपर ओपन 43,300 के आसपास ओपन जरूर हुआ, ठीक है, लेकिन उसने 5-10 मिनट में ही कहानी खत्म कर दिया, सारा गेन खत्म करके क्या किया लास्ट में बिल्कुल साइडवेज जोन। चलिए मैं आपको ऐसे दिखाता हूं तो आप देखेंगे तो बिल्कुल एक साइडवेज एरिया में फंस के रह गया है ना। आपने देखा होगा ज्यादा मूवमेंट नहीं आया, हालांकि पुट साइड में आया था, जो मैंने पुट दिया हुआ था आप लोगों को 43,000 का पुट, 43,000 वाला भी पुट आपको दिया हुआ था, उसमें मूवमेंट आया, लेकिन जिस रफ्तार से आना चाहिए वो रफ्तार नहीं आया। इसलिए मैंने कहा था आज पोजीशन को हेज करके चलने का दिन है, इसलिए। अब यहाँ पर अगर ये कल इस बॉक्स के नीचे निकल जाता है, यानी कि 42,800 के नीचे अगर ये गिर जाता है तो फिर एक सेलिंग एरिया बन सकता है 42,800 के बिलो, है ना। इसके नीचे आता है तो आपको एक सेल का एरिया बनता है और इस कंडीशन में जो आपके टारगेट बनेंगे वो 42,700 और 42,600 का एक नॉर्मली जो टारगेट है यहाँ से गिरने के बाद ये इस एरिया को कवर करेगा। और अगर यहाँ पर होल्ड किया तो अच्छी बात है, नहीं तो फिर अपने ये बॉटम लेवल बयालीस चार सौ तक, यानी कि बयालीस पाँच सौ, forty two thousand five hundred से लेकर 42,400 तक आने का कोशिश करेगा, ये ध्यान रखना है। ये अब इंपॉर्टेंट सपोर्ट निकल के आया है 42,400, क्योंकि आपने देखा यहाँ पर से ही इसने बहुत अच्छा एग्जैक्ट बयालीस चार सौ से ही इसने बाउंस लगा के ऊपर गया टच करके, तो बयालीस चार सौ एक सपोर्ट एरिया मान के चल सकते हैं। बयालीस चार सौ टूट गया तो फिर ये फिर 42,000 तक चलाएगा।
तो अगर ये बयालीस आठ सौ के नीचे निकलता है तो आपको क्या करना है, सेल करना है। बिल्कुल इस एरिया के बिलो में सेल करके चल सकते हैं आप। और टा, टारगेट की बात यहाँ पे मैंने कर ही लिया। अगर आप ऑप्शन ट्रेडर हैं तो पुट ऑप्शन को यहाँ पे एक बाइंग बनता है बयालीस हजार आठ सौ के स्ट्राइक प्राइस का। ये नेक्स्ट एक्सपायरी वाला लेना है, कल bank nifty का एक्सपायरी है, हमें नेक्स्ट एक्सपायरी का लेना है। ये सेल साइड का व्यू है। लेकिन अगर बाय साइड जाना रहा, ऊपर भागा तब तो देखिए भाई ये जो एरिया है ना, ये बॉक्स, यही बॉक्स एरिया इसके लिए इंपॉर्टेंट है। हमें इस बॉक्स एरिया के ऊपर ही ट्रेड करना ज्यादा सेफ नजर आता है, जिसका प्राइस तैंतालीस हजार एक सौ के आसपास में आता है, बिल्कुल तैंतालीस एक सौ आता है। लेकिन अब यहाँ पर से बहुत सारे लोग कह सकते हैं कि भाई बयालीस हजार आठ सौ पर ट्रेड हो रहा है, आठ सौ पचास पे तुम मुझे डेढ़ सौ पॉइंट बोल रहे हो ऊपर लेने, दो सौ पॉइंट, तो भाई ये तो गलत बात है। देखिए गलत बात कुछ नहीं, लेवल की बात है कि लेवल मूवमेंट कहाँ पर से बन सकता है। लेकिन फिर भी अगर खुजली शुरू हो जाए कि ना हमें पहले एंट्री करना है, तो आप एक रिस्क ले सकते हैं बयालीस हजार नौ सौ के ऊपर, है ना। इसके ऊपर एक रिस्क लिया जा सकता है। लेकिन मैं अगेन बता दूं तैंतालीस हजार एक सौ के ऊपर एक अच्छी बाइंग बन सकता है, ये जब ये बॉक्स टूटेगा तो। तो जाहिर सी बात है बयालीस नौ सौ के ऊपर आप एक रिस्क लेके चल सकते हैं। कंडीशन में टारगेट बनेंगे तैंतालीस हजार, फोर्टी थ्री थाउजेंड और तैंतालीस हजार एक सौ का एक टारगेट बनेगा। उसके ऊपर निकलता है तो फिर तैंतालीस दो सौ और आज का हाई प्राइस है तैंतालीस तीन सौ के आसपास, तो वहां तक वापस क्लेम करने की कोशिश कर सकता है। फोर्टी थ्री थाउजेंड फोर हंड्रेड इसके ऊपर अभी फिलहाल जाने के चांस बहुत ही कम है, क्योंकि इसके पास ही रेजिस्टेंस बड़ा स्टार्ट हो जाता है। कौन सा रेजिस्टेंस स्टार्ट हो जाता है तो आपको पता है, यहाँ पर जो है तैंतालीस हजार चार सौ और तैंतालीस हजार पाँच सौ एक लेवल बैठा हुआ है साइकोलॉजिकल, यहाँ पर आते ही रेजिस्टेंस स्टार्ट हो जाता है। इसलिए तीन सौ के आसपास अगर पहुंचता है तो आप एग्जिट हो जाइए सिर्फ बाय साइड से। लेकिन चूंकि आपने खरीदा हुआ है यहाँ पर इंडेक्स तो, तो कॉल ऑप्शन भी लेके चल सकते हैं। फोर्टी थ्री थाउजेंड के स्ट्राइक प्राइस का आप कॉल ऑप्शन ले सकते हैं। इंडेक्स ऊपर जाने पे ये कॉल ऑप्शन ऊपर जाके प्रॉफिट देगा। तो ओवरऑल ये बाय और सेल के लेवल निकल के आ रहे हैं। इनकेस अगर ये गैप अप और गैप डाउन हो गया, यानी कि ऊपर डायरेक्ट खुल गया, तो देखिए ऊपर अगर खुलता है एक सौ, डेढ़ सौ पॉइंट, दो सौ पॉइंट से कोई फर्क ऐसे पड़ता नहीं। जैसे आज खुला ना तीन, साढ़े तीन सौ, चार सौ पॉइंट, तो अच्छा, जितना नजदीक इसके आसपास, मैंने कल बोला था तैंतालीस हजार चार सौ के आसपास जितना नजदीक खुले आपको सेल करना है। तो आज का हाई अगर आप देखते हैं तो तैंतालीस हजार तीन सौ पचहत्तर था ना, तीन सौ छप्पन था, बिल्कुल वहां से देखिए क्या एकदम रेजिस्टेंस के नजदीक से गिरावट है, यानी सेल ऑन राइज की बात कहा था। आज के लिए भी वही रहेगा। अगर ये गैप अप खुलता है और ये तैंतालीस हजार पाँच सौ से चार सौ के नजदीक में खुलता है तो फर्स्ट अटेम्प्ट यानी कि पहला आक्रमण जो होगा वो सेल साइड में ही होगा, और टारगेट यहाँ पर फिर तैंतालीस हजार तीन सौ से लेके राउंड नंबर का एरिया फोर्टी थ्री थाउजेंड तक वापस बन सकता है। खराब होने के कंडीशन में वापस अपने आज के प्राइस के आसपास आ सकता है, जिसका प्राइस आता है बयालीस नौ सौ से लेके बयालीस हजार आठ सौ तक। क्लियर हो गया।
यहाँ तक। पुट ऑप्शन है ना, यहाँ से आप पुट ऑप्शन आप 43,500 के स्ट्राइक प्राइस का पुट ऑप्शन लेके आप चल सकते हैं। इंडेक्स नीचे आने पर ये पुट ऑप्शन ऊपर जाके प्रॉफिट देगा। लेकिन अगर ये गैप अप नहीं होके इन केस अगर ये गैप डाउन हो गया, यानी कि नीचे खुलता है, डायरेक्टली ऊपर नहीं खुल के अगर ये नीचे खुल गया और नीचे इसी तरह से ये बयालीस चार सौ पर खुल गया या बयालीस तीन सौ पे खुल गया, बयालीस चार सौ, ये सारे एरिया बयालीस तीन सौ से चार सौ के आसपास अगर गैप डाउन खुलता है तो यहाँ से प्रॉपर एक बाइंग अपॉर्चुनिटी बनता है। और इस कंडीशन में जो आपके टारगेट बनेंगे वो बनेगा बयालीस हजार पाँच सौ से लेके वापस बयालीस हजार आठ सौ तक, जो कि आज का क्लोजिंग प्राइस है। बहुत अच्छा रहा तो तैंतालीस हजार तक के भी लेवल आपको फिर दिखा सकता है। कॉल ऑप्शन बाय साइड के लिए कॉल ऑप्शन आप बयालीस चार सौ के स्ट्राइक प्राइस का आप कॉल ऑप्शन लेके चल सकते हैं। इंडेक्स ऊपर जाने पे ये कॉल ऑप्शन भी ऊपर जाके आपको प्रॉफिट देगा, लेकिन ये नेक्स्ट एक्सपायरी वाला कॉल ऑप्शन लेना है। ये तो बात हो गया bank nifty का दोस्तों। अब बात करता हूँ nifty की तरफ में कि nifty में क्या सिचुएशन बनता है। देखिए nifty में जो है रिलायंस के भरोसे nifty कुछ हद तक आज जो है कोशिश कर रहा था, लेकिन वो अंत में वो भी प्रेशर में आ गया, ट्रेंड लाइन को ब्रेक किया और कहानी खत्म। अब यहां पर से हम लोग क्या देख रहे हैं कि इसने क्या बना रखा है। इसने भी एक फ्लैग बनाया है, बियरिश फ्लैग बना रखा है। आप यहां से देखें ये पोल है और ये आपका आ गया फ्लैग, ठीक है। लेकिन ये जो फ्लैग आप देख रहे हैं इसमें ना एक चीज आपको ये समझना होगा कि हम फ्लैग के नीचे आए हैं, हम फ्लैग के नीचे ही क्लोज कर रहे हैं, ठीक है। हम फ्लैग के ध्यान से सुनिएगा जो कह रहा हूँ, फ्लैग के नीचे ही क्लोज कर रहे हैं और जो फ्लैग का काम होना चाहिए लगभग लगभग उसने उतना काम कंप्लीट कर दिया है। अब यहां पर से दिक्कत है कि अगर आपको बाइंग अपॉर्चुनिटी करना तो 19,150 ये वो एरिया आता है 19,150 जिसके ऊपर बाइंग बनता है। लेकिन अगर आप रिस्की ट्रेडर हैं तो आप 19,125 के ऊपर भी बाय करके चल सकते हैं, यहाँ पे भी बाय करके चल सकते हैं। ऊपर अभी भी आपको जो टारगेट बनेंगे तो खास उम्मीद टारगेट का नहीं करेंगे, क्योंकि उन्नीस हजार एक सौ पचहत्तर से 19,200 का नियर रेजिस्टेंस, छोटा टारगेट, बड़ा टारगेट आप जाएंगे तो 19,225 से 19,250 का, जिसके आसपास आज हम लोग ओपन तो हुए थे, फिर वहीं से प्रेशर लेके गिर गए। ये आपको टारगेट बनता है ना, यानी ये 19,240 दिख रहा है तो इसलिए राउंड नंबर 19,250 की बात कर रहा हूँ। इस, इस कंडीशन में कॉल ऑप्शन, चूंकि आपने बाय किया तो जाहिर सी बात है कॉल ऑप्शन आप लेना पसंद करेंगे। अगर आप ऑप्शन बायर हैं तो 19,150 का ही कॉल ऑप्शन आप यहाँ पे लेके चल सकते हैं। इंडेक्स ऊपर जाने पे ये कॉल ऑप्शन ऊपर जाके आपको प्रॉफिट देगा। क्लियर? अगर ऐसा नहीं हुआ और ये डायरेक्ट नीचे गिरता है तो नीचे हम इस सपोर्ट एरिया के नीचे बेचेंगे, उसके पहले तो बेचने का कोई कारण नजर नहीं आता है। और वो लेवल आता है 19,050, अगर इसके नीचे आता है तो आपको <coughs> <coughs> सॉरी, आपको सेल करके चलना चाहिए 19,050 के नीचे। और इस कंडीशन में टारगेट 19,025 से लेके 19,000, ये छोटा स्मॉल टारगेट आपको बनेगा। आप यहाँ पे ये कैंडल देख रहे हैं और ये कैंडल आप देख रहे हैं, तो ये दोनों कैंडल का अगर आप लो को कंपेयर करेंगे तो लगभग बहुत पास में है, आसपास में है। इसका मतलब ये क्या बता रहा है कि ये एक सपोर्ट एरिया बनने का कोशिश कर रहा है या बना रहा है, तो हम उस पर लाइन लगा देंगे तो प्राइस आता है 18,925 का, जो कि अभी फिलहाल दूर है। लेकिन अगर इस एरिया को ब्रेक करता है तो सबसे पहले ये दो टारगेट यानी कि 19,000 तक, और इसके नीचे अगर निकल गया तब आप पकड़ के चले 18,975 और 18,950, खराब होने के कंडीशन में 18,925 से 18,900, यानी कि इस सपोर्ट एरिया और इस गैप एरिया को फिल करने ये आ सकता है। क्लियर हो गया? ओके, पुट ऑप्शन, सॉरी, इस कंडीशन में पुट ऑप्शन जो आपको लेना चाहिए वो अट्ठारह उन्नीस हजार का भी लेके चल सकते हैं और 19,050 के भी स्ट्राइक प्राइस का पुट ऑप्शन लेके चल सकते हैं। इंडेक्स नीचे आने पे ये पुट ऑप्शन ऊपर जाके आपको प्रॉफिट देगा। तो ये nifty का लेवल आ रहा है दोस्तों इस हिसाब से, क्लियर है। लेकिन ऐसा नहीं होता है, अगर ये भी गैप अप और गैप डाउन खुल गया तो उसी तरह से आपको जितना नजदीक हो 19,250 से 300 के आसपास, अगर इसके पास में खिलता है उन्नीस तीन सौ, उन्नीस हजार दो सौ पचास, इस एरिया के आसपास में भी खुलता है अगर ये गैप अप, तो आपको सेल ऑन राइज करके चलना चाहिए, आपको सेल करके चलना चाहिए। और इस कंडीशन में टारगेट आपको मिलेगा 19,225 और 19,200 का छोटा टारगेट। बड़ा टारगेट की बात करें तो 19,175 से 19,150 यहाँ पर वापस आ सकता है 19,150। और ये अगर टूट गया तो वापस आपको पता है कहाँ आएगा, ये अपने सपोर्ट एरिया को टच करने आएगा। तो इसके बाद जो टारगेट बनेगा वो 19,125 से लेके 19,100 तक एरिया को क्लेम कर सकता है। पुट ऑप्शन आप 19,250 के स्ट्राइक प्राइस का लेके चल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। इंडेक्स नीचे आएगा तो ये पुट ऑप्शन ऊपर जाके प्रॉफिट देगा, ये गैप अप सिनेरियो में। लेकिन अगर ये गैप डाउन हो जाता है यानी कि नीचे ही खुल जाता है डायरेक्ट, तो उस कंडीशन में यहाँ पर मान के चलते कि ये फिर से उसी एरिया पे खुल जाता है 18,900 के आसपास में हो सकता है, या 18,850 के आसपास में, यानी जितना नजदीक यहाँ इसके आसपास में खुले तो आपको यहाँ पर 18,900, 18,850 एक बाय जोन बन सकता है। और इस कंडीशन में जो टारगेट बनेगा वो 18,925 से 19,000 तक के लेवल फिर देखने को आपको बन सकता है। कॉल ऑप्शन लेना चाहें जरूर लीजिए, 18,900 के स्ट्राइक प्राइस का ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और इंडेक्स ऊपर जाने पे ये कॉल ऑप्शन ऊपर जाके आपको प्रॉफिट देगा। तो ये nifty और bank nifty का लेवल है दोस्तों 1 नवंबर 2023 के लिए, बुधवार के लिए। पसंद आया तो जरूर फीडबैक करें और आप चाहें तो Telegram channel R, R K trading mobile app को ज्वाइन कर सकते हैं। लेकिन याद रखें कोई भी कॉल्स अगर वहां पे मिलता है तो एजुकेशनल पर्पज के लिए अगर आप ट्रेड करते हैं तो अपना लाभ और नुकसान की जिम्मेदारी स्वयं तय करें, किसी चैनल या मेरे चैनल की तो बिल्कुल भी नहीं होगी। तो मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।